समरी के फॉर्म में अपन देखते हैं कि सबसे फर्स्ट हमने पढ़ा कि मैग्नेट से मैग्नेटिक फील्ड बनती है, है ना, तो due to magnet magnetic field बनेगी। फिर हमने देखा कि यदि किसी वायर में करंट फ्लो करते हैं तो उसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड बनता है और इस मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू जो है वह वो होती है B is equal to mu naught upon four pi two I upon R. इससे हम वैल्यू निकाल पाते हैं मैग्नेटिक फील्ड की। फिर हमने देखा कि यदि हम सर्कुलर कॉइल को रख देते हैं, तब हम देखते हैं कि यदि कोई सर्कुलर कॉइल हमने रख दी, उसमें करंट फ्लो किया तो हमको मैग्नेटिक फील्ड मिलता है और इस मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू होती है B is equal to mu naught upon four pi two pi N I upon R. इससे हम इस सर्कुलर कॉइल का मैग्नेटिक फील्ड निकाल लेते हैं। फिर हमने देखा कि सोलेनॉइड रखा, सोलेनॉइड में भी करंट फ्लो की तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बनी और उस मैग्नेटिक फील्ड की value mu naught two pi N I के इक्वल होती है। तो यहाँ पे mu naught sorry mu naught N I के इक्वल होती है। तो यहाँ पर हम कित करंट फ्लो कितना हो रहा है उससे हम मैग्नेटिक फील्ड निकाल सकते हैं। फिर इसके लिए डायरेक्शन के लिए जो करंट मैग्नेटिक फील्ड निकल रहा है उसका डायरेक्शन हम कैसे पता करेंगे, तो उसके लिए थ्री रूल्स अपन ने पढ़े, Ampere swimming rule, right hand thumb rule and clock rule. Right hand thumb rule से हमने मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन को निकाला। क्लॉक रूल सोलेनाइड में यूज़ होता है, उससे अपने direction of magnetic field and current के बीच में क्या रिलेशन है ये देखा था। और एम्पियर स्विमिंग रूल से यदि कोई वायर स्ट्रेट करंट फ्लो हो रही है तो उसमें मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा, ये अपन ने निकाला था। इसके बाद नेक्स्ट अपन ने पढ़ा कि करंट और मैग्नेटिज्म यदि दोनों कॉम्बाइंड है, मतलब कि एक वायर है उसमें करंट भी फ्लो हो रही है और उसे मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, तब क्या होगा, तब उस पर लगेगा फोर्स। यहाँ लग निकल रहा था मैग्नेटिक फील्ड, यहाँ निकल रहा है फोर्स। और हमने देखा कि यदि वायर है तो उसमें जो फोर्स लग रहा है वो B I L sine theta लग रहा है। यदि हमने कोई चार्ज पार्टिकल ले लिया है तो उसमें B Q V sine theta लगेगा। यदि हमने कोई कॉइल ले ली है तो उस पर टॉर्क लगेगा B I A N B I A sine theta. ये और ये तो मैंने देखा कि फोर्स कितना लग रहा है। डायरेक्शन के लिए हमने क्या लिया, फोर्स के डायरेक्शन को निकालने के लिए फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, अभी हम रा-, right hand thumb rule use कर रहे थे मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए, अब फोर्स निकालने के लिए हम Fleming left hand rule use करेंगे। और फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल में, अ, एक डा-, करंट थ्री फिंगर्स को यूज़ करते हैं। थंब से अपन लेते हैं फोर्स एंड, uh, फर्स्ट फिंगर जो होती है उससे हम लेते हैं मैग्नेटिक फील्ड, और जो सेंटर फिंगर होती है उससे हम शो करते हैं करंट को, और ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। तो इस तरह से ये समरी हो गई। तो आप लोगों को क्या-क्या याद करना है, ये जो रूल्स हैं मैग्नेटिक फील्ड को निकालने के डायरेक्शन के लिए, एम्पियर स्विमिंग रूल याद करना है, राइट हैंड थंब रूल याद करना है, क्लॉक रूल याद करना है, एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल का स्टेटमेंट पूरा याद करना है।